डॉक्टर शलभ बंसल, रेडियोलॉजिस्ट, जो बीस वर्षों से हेल्थ केयर में एक सुप्रसिद्ध नाम है, जिन्हें देश व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजिंग करने का अनुभव प्राप्त है और अपने इसी अनुभव और एक्सपर्टीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आए हैं एक state of the art diagnostic centre. बड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन्न अत्यधिक शोर से होने वाली दिक्कतों जैसे क्लॉस्ट्रोफोबिया व एंजाइटी को ध्यान में रखते हुए हमने एक hi tech audio visual M R I system लगाया है। Tesla imaging and diagnostic centre.
देश में जनसंख्या जिस तरह से बढ़ रही है उसको नियंत्रण करना बेहद जरूरी है। हाल ही में हुई जनगणना के मुताबिक भारत ने चीन को पीछे छोड़ दिया है और देश में इसी बढ़ती जनसंख्या के समाधान के लिए आज जनसंख्या समाधान फाउंडेशन के नए महासचिव ने First Byte.tv को बताया कि वो दो हज़ार तेरह से जनसंख्या नियंत्रण की लड़ाई लड़ रहे हैं और जिस तेजी से देश में जनसंख्या बढ़ रही है, अगर इसको रोका नहीं गया तो ये भारत के विकास के लिए बहुत बड़ी चुनौती है। इसका प्रभाव हमारी खेती, ओजोन लेयर पर पड़ रहा है। इसी के चलते हम वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण भी भुगत रहे हैं। इस पर नियंत्रण करने के लिए वो लगभग दो करोड़ हस्ताक्षर पीएम मोदी को सौंपेंगे। सुनिए जनसंख्या नियंत्रण फाउंडेशन के महासचिव क्या बोले।
जी बताएं, आपको राष्ट्रीय महासचिव नियुक्त किया गया है जनसंख्या समाधान फाउंडेशन में, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष जी श्री अनिल चौधरी जी और हमारी संयोजिका बहन ममता सहगल जी का आभार प्रकट करना चाहूँगा कि मुझे ये नया दायित्व उन्होंने दिया है। और हम लोग सन दो हज़ार तेरह से जनसंख्या की लड़ाई लड़ रहे हैं। जनसंख्या असंतुलन जो हमारे देश में हो रहा है और इतनी तेज़ी से हो रहा है कि अगर इसको रोका नहीं गया तो बहुत बड़ा विस्फोट भारतवर्ष में होने जा रहा है। जनसंख्या एक ऐसा विषय है जिस पे मैं समझता हूं कि हम सभी एक मत होंगे कि जब जनसंख्या विस्फोट की तरफ हम लोग चल दिए हैं तो हर चीज़ में हम अब पीछे की तरफ चल दिए जनसंख्या को छोड़ के। जनसंख्या आगे जा रही है, हम पीछे जा रहे हैं। हमारी खेती पे प्रभाव पड़ रहा है, हमारे ओजोन लेयर पे प्रभाव पड़ रहा है, हम वायु प्रदूषण भुगत रहे हैं, जल प्रदूषण हम लोग देख रहे हैं। तो इस समीकरण में हम अपने आने वाले भविष्य को क्या दे के जाएंगे, ये एक महत्वपूर्ण सोचने का विषय है। तो इसीलिए हम लोग अब ये नई जिम्मेदारी, नया नया दायित्व जो मुझे दिया है, मैं पूरे जोश और खरोश के साथ अपने नए दायित्व का निर्वाह करूंगा।
अच्छा, जनसंख्या नियंत्रण को लेकर ये संस्था I think बहुत समय से कार्यरत है और लगातार प्रयास कर रही है। कुछ इनोवेटिव प्रयास की ज़रूरत है, कुछ विशेष प्रयास की ज़रूरत है ताकि लोग जागरूक हों, बाकी जो कानून आएगा तो आएगा ही।
देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने। लोग जागरूक हों, इसी के लिए हमारा ये सप्ताह जो है ये हस्ताक्षर अभियान चल रहा है।
अच्छा।
पूरे भारतवर्ष में हम लोग छब्बीस राज्यों में सक्रिय हैं।
और मैं ऐसा मानता हूं कि इतना बड़ा संगठन जो हमारा आज बन चुका है, ये जिस तरीके से संगठन काम कर रहा है, हम लोग काम कर रहे हैं, हमने एक मिसाल के तौर पे हमने ये एक लक्ष्य रखा है कि एक सप्ताह के अंदर पूरे भारतवर्ष से दो करोड़ हस्ताक्षर कम से कम हम इकट्ठे करके और माननीय प्रधानमंत्री जी को सौंपेंगे।
अच्छा। अच्छा, तो एक सप्ताह में छब्बीस राज्यों में अभियान चलाएगा।
छब्बीस राज्यों में चल रहा है।
उत्तर प्रदेश में खासतौर से, क्योंकि आपको राष्ट्रीय महासचिव बनाया गया है, तो छब्बीस स्टेट्स जितने भी हैं, हर जगह ये, हर जिले में ये अभियान चलेगा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ऑल ओवर इंडिया। इसमें मिनिमम दो करोड़ का हमारा लक्ष्य है और बहुत हर्ष के साथ मुझे ये बताने में बहुत हर्ष हो रहा है कि हम लोग एक करोड़ पिचहत्तर लाख साइन करवा चुके हैं।
अभी के लिए इतना ही। हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और First Byte.tv को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
Teeth cleaning, denture, dental jewellery, facial aesthetic surgery, root canal, flap surgery की दुनिया का अनुभवी नाम doctor Puneet Kalra, doctor Shivani Kalra, Kalra dental care and facial trauma centre, Anand hospital या ओशा कॉम्प्लेक्स, ईवेस चौराहा, meerut.